अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम maqsood और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल techie help tips. कई बार हमें ये प्रॉब्लम आती है कि हमने ट्रैवल के लिए ट्रेन का टिकट बुक कर लिया और हमें यात्रा नहीं करनी है, लेकिन हमें समझ में ये नहीं आता है कि जो ट्रेन का टिकट होगा अगर कैंसिल होगा तो कितने चार्जेस कटेंगे। कई बार आपने टिकट लिए हुए आपको काफ़ी टाइम हो गया होता है, ट्रेन के डिपार्चर होने के एक दो दिन पहले या फिर 60 मिनट पहले या फिर चार्ट प्रिपेयर होने के बाद कितने कब चार्जेस कटेंगे अगर आप confirm ticket को कैंसिल कराते हैं, तो इसी के बारे में आज हम जानने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे एक नए व्यूअर हैं, अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो पॉज करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट पाने के लिए सबसे पहले। तो अगर आप confirm ticket को कैंसिल कराते हैं तो आइए जानते हैं वन बाय वन इसके नियम। सबसे पहला, अगर आपका टिकट वेटिंग है या फिर आरएसी है, उस केस में अगर आप टिकट को कैंसिल कराते हैं कब, 30 मिनट पहले ट्रेन के डिपार्चर होने से, उस केस में क्या होगा, आपके 60 रुपीज लगेंगे cancellation charges. और वहीं पे अगर आप एसी का कराते हैं तो वहां पे आपको लगेंगे 65 रुपीज। सपोज किसी भी रीजन से आपने एक टिकट को कैंसिल कराने की कोशिश किया, confirm ticket को 4 घंटे ट्रेन के डिपार्चर से पहले, उसका नियम क्या है आइए जानते हैं। एक चीज मैं आपको और बता दूं कि जब आपका टिकट कंफर्म होता है और वहां पे आप जब टिकट को कैंसिल कराने की बात करते हैं, रेलवे का नियम यह कहता है कि इसमें टाइमिंग काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है, क्योंकि अगर आप जितना ज्यादा टाइम पहले टिकट को कैंसिल कराएंगे आपके टिकट के जो पैसे होंगे उतने ज्यादा वापस होंगे, और जितना आप लेट कराएंगे वहां पे आपके सर्विस चार्जेस के साथ साथ आपका जो अमाउंट है, एक्चुअल अमाउंट जो आपको रिफंड होगा वो कम होता है। तो यहाँ पे अगर आप 4 घंटे पहले की बात करें तो 4 घंटे पहले चार्ट प्रिपेयर हो जाता है, उस केस में आपका टिकट कैंसिल होना ना के बराबर है। अब इस केस में यह भी है कि अगर आपका टिकट कंफर्म है और अगर आप ये चाह रहे हैं टिकट को कैंसिल कराना और आपका चार्ट प्रिपेयर हो गया है तो आपको कोई भी रिफंड नहीं मिलने वाला। जनरल क्लास का अगर आप confirm ticket कैंसिल कराना चाहते हैं 48 घंटे पहले तो वहां पे आपके 60 रुपीज सर्विस चार्ज लगेंगे। वहीं स्लीपर की अगर बात की जाए तो 48 घंटे पहले अगर आप टिकट को कैंसिल कराते हैं तो वहां पे आप 120 रुपीज सर्विस चार्ज लगेंगे। एसी चेयर कार में 180 रुपीज, सेकेंड एसी में 200 और फर्स्ट एसी में 240। और इसमें एक चीज जो मैं आपको बताना भूल गया वो ये है इंक्लूडिंग जीएसटी, तो मतलब आपका 210 220 रुपया ही कटेगा। अब सवाल ये होता है कि कितनी होगी कटौती जो आपका एक्चुअल अमाउंट है उसमें। अगर ट्रेन के डिपार्चर होने के 48 या फिर 12 घंटे पहले आप अपने confirm ticket को कैंसिल कराते हैं, उस केस में क्या होगा, का आपका जो एक्चुअल अमाउंट है उस अमाउंट का 25% तक काटा जाएगा। और हाँ, वेटिंग और आरएसी वाले जो हैं डिपार्चर के 30 मिनट पहले तक अपना ticket कैंसिल करा सकते हैं। अगर आप कैंसिल नहीं कराते हैं तो आपको कोई रिफंड नहीं मिलने वाला उसके बाद। तो जी हाँ दोस्तों, ये हैं कुछ नियम confirm ticket को कैंसिल कराने के। अगर आप ticket को कैंसिल कराना चाहते हैं तो ये चार्जेस आपके कटेंगे। और हाँ, अगर आपको अब भी कंफ्यूजन है, आपको अब भी लगता है कि यहाँ पे और भी चीज डिटेल में और कुछ इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, मैं उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, इसको लाइक जरूर करें। फिर से एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आपने अगर मुझे फॉलो नहीं किया इंस्टा, फेसबुक और ट्विटर पे, मुझे फॉलो कर लीजिए। मेरी आईडी है techie help tips.